नहीं पाई जाती हैं और पाई भी जाती हैं तो सरकार बन चुकी होती है और वो अपनी गलतियों को छुपा लेती है। जितना एग्ज़ाम में करप्शन हो रहा है, हद मचा दी है मतलब। ऐसा कोई एग्ज़ाम नहीं है जो सही सलामत निपट जाए। नौकरियाँ बिक रही हैं। अरे भाई, इस करप्शन को लीगल क्यों नहीं कर देते? मैं तो कहता हूँ सबसे सिंपल है सरकार के पास तरीका कि करप्शन को लीगलाइज कर दो। वैकेंसी बेचो। आप तो निकालो पाँच हज़ार वैकेंसी निकाली, आपने सिंपल सा फंडा लगाओ कि पाँच हज़ार वैकेंसी निकालो और हज़ार वैकेंसी की सीट भरो तत्काल की तरह जैसे ट्रेन में भरी जाती है। जैसी वैकेंसी आएँगी, बच्चे लगना शुरू हो जाएँगे, वैकेंसी की बोली लग रही है जी। एक बंदे का अभी इनकम टैक्स इंस्पेक्टर का रेट चल रहा था दस लाख और फिर वो बढ़ता जा रहा है तुरंत। जैसे जैसे वैकेंसी बढ़ती जा रही है, लोग इंटरेस्ट शो कर रहे हैं। जैसे स्टॉक मार्केट में होता है, ओपन इंटरेस्ट पे बात आएगी कि ओपन इंटरेस्ट शो कर रहे हैं तो कॉस्ट बढ़ती जा रही है। दस एल से बारह एल हो गया, जल्दी लो जल्दी लो, तेरह एल हो गया। और इसके लिए लोन अलग से सेंशन करो बैंक में, आपको कितना फ़ायदा है कि भाई मेरे को पोस्ट खरीदनी है, उसके लिए लोन इजीली मिल जाएगा, आपकी सैलरी से कटता रहेगा। ये कर लो, इससे तो करप्शन रोकेगा। करप्शन वाले बंदे इधर अपना ले लेंगे, बाकी लोगों को पता रहेगा यार हमारे लिए केवल चार हज़ार वैकेंसी है, तो वो इसी में फाइट करेगा। जिसके पास पैसा होगा वो यहाँ से ले लेगा। अभी तो क्या ऑनलाइन का जमाना हो गया, एक बच्चे को पेपर आउट होता है, एक बच्चे को चीजें पता चलती है, मौसी के लड़के, फूफे के लड़के, गर्लफ्रेंड, गर्लफ्रेंड की बहन, बहन की फ्रेंड, फ्रेंड के जीजा, सब लपक के सरकारी नौकरी ले रहे हैं। ऐसे ऐसे लोग पटवारी बन गए जिनको पता नहीं है, जिनके दिमाग के पट बंद है वो पटवारी बन गए, क्योंकि पता है पटवारी में दहेज अच्छा है, एक बार पटवारी लग जाएँगे तो बीस एक लाख रुपए दहेज मिल जाएगा। आज यही तो हो रहा है, आदमी सोचता है यहाँ पे दस लाख दिए, उधर बीस लाख दहेज के रूप में ले लिया। तो मैं लड़कियों के पेरेंट्स से भी गुजारिश करूँगा कि सरकारी नौकरी वाला लड़का देख करके दहेज मत दो एकदम, तभी तो ये सरकारी नौकरी को पैसों में खरीदना बंद करेंगे। उन्हें पता है कि दहेज में इतना पैसा वापस ले लेंगे, क्यों दहेज को बढ़ावा दे रहे हो? रिश्वत देना, रिश्वत लेना, दहेज देना, दहेज देना, दोनों जब तक पाप नहीं होंगे तब तक कुछ नहीं होएगा भाई। दोनों को ही पाप होना पड़ेगा, दोनों पे ही एक्शन होना चाहिए, जो दहेज दे रहा है उस पे भी और जो ले रहा है उस पे भी। यदि एक ही गति।